द्रॉप यर में मैंने बायोम के टारगेट पैच मेड मिशन लिया था बायोम है सिर्फ मेडिकल प्रेपरेशन का संस्थान परंपरा को कायम रखते हुए जारकन के इतिहास में पहली बार मीट यूजी में 700 माक्स पार तो अपने डॉक्टर बनने का सपना पूरा करें बायोम के साथ बायोम गिनू और नगराटूली राची मुक्यमंत्री हेमन सोरे ने राज़िपाल सिपी राधा कृष्णन पर साजिस करने का आरोग जारकन विधान सभा में लगाया है हेमन सोरे ने कहा है कि राज सरकार की ओर से भेजे गए विध्यक्व को राज़वन की ओर से लौटाना ही साजिस का हिस्सा है राज़वन की ओर से बिगान सभा को इसकी सूचना भी नहीं देना साजिस की प्रतीत होता है पर अब चुकि निवक्तिया निकल रही है अद्यक्ष्माद है बड़े पैमाने पर 26,000, 28,000 के लगवक निवक्तिया निकली है अब चुकि इन लोगों ने एक राज के नौजवानों को उद्धिक भुरहमित करने के लिए बड़ी चतुराई से साट चालिस का एक मारा लगाया है जिसके माध्यम से नौजवानों को गुम्रह करने का एक सर्यंत रेक जहर कि इन लोगों ने समाज की बीच में फेका है अद्यक्ष्माद है मैं आपको असपस उपसे बता दूँ अद्यक्ष्माद है कि सरकार की असपस सोच थी कि हाँ सौ परतिसत लोग अस्थानिय लोगों की निप्ति हो यसी को लेकर हम लोगों ने पूरु में 32 अधारी नियूजर नितिये हम लोगों ने लाने का प्रियास किया था देक्ष्माद है सदन से पारिद भी किया लेकिन महामहिम के हाँ जाकर के ये फस गिया और वो भी इस तरीके से उलगा कि हम दुबारा इस सदन में उसमें बहुत नहीं कर पा रहें लेकिन हमारी पूरी मनसा है कि 32 खत्यान अधारिद नियूक्ति फिर से हो इसके लिए हम फिर से विदेक लाएंगे फिर से बेजेंगे अधार्थमाद है ये हमारी बिल्कुल असपर सोच है और वर्तमान में जो ये खुद पूछ रहे हैं इनको एक बार अपने गिरवान में भी शाकना चाहिए था कि वर्तमान में किस परिष्टिती किस नियम आवलिस से नियूक्ति हो रही है ये सवाल बड़ा जीव था मंत्री को ये बात पूछा जा रहा है ये खुद से ये नहीं पूछ पा रहे हैं कि ये नियम बनाया था किस ने ये नियम तो उनी ही लोगों ने बनाया था देख्शमावदे इनी ही लोगों के वज़े से आज ये इस्तिती हुई पढ़ी है आज इतने सारे नौजवान हम लोगों ने सभी नौजवानों से इस विसे में पूछा क्या हम लोग 19-32 अधारी नियोजन निती का अधियार करें कि वर्तवान परिच्टिस्थी के साथ ही आगे बढ़ा जाए नौजवान को अगर वक्त पर राह नहीं दिखाया गया देच मौद है तो वो भटक जाता है अगर वो एक बार भटक गया देच मौद है फिर दुबारा उसको रास्ते पे लाना फिर बहुत जद्धो जहद का काम है देच मौद है और उसमें कितने सारी उल्टे सीधे कारे होंगे ये कह पाना बड़ा मुश्किल है देच मौद है इसलिए हम लोगों ने वर्तमान हमारे नौजवानों का जो डिस्ट्रेस था उसको कम करने का एक परियास किया कि इस बार चलो हम लोग इसी निती के साथ आगे बढ़ते हैं लेकिन परियास हम लोग अपी कम नहीं रहेगा देच मौद है और अधिक्ष मौद है आपको पता है अधिक्ष मौद है वैसे भी वर्तमान परिष्टिती में साथ परिश्ट्टों और इसे ही रिजर्व कैटेग्री का बना हुआ है पचास परिश्ट स्टी एस्टी और वीसी में बढ़ता है दस परिश्ट जो आर्थिक्रूप से कमजोर लोग हैं उनके लिए साथ परिश्ट तो ऐसी अधिक्ष मौद है और चालिस परिश्ट है क्या चालिस परिश्ट में क्या चालिस परिश्ट सब बाहर के होंगे ऐसा तो नहीं हो सकता और आज भी अध्यक्मावद है जब इनके वक्त में 75% लोग बाहर से आते थे आज सरकार की खड़ी निग्रानी में और बिना किसी डर्भ है कि पदादी कारी के काम करने का अजादी से निर्वी खोकर आज के दिन में अध्यक्मावद है बहुत मुश्किल से 15-20% ही लोग बाहर से इसमें गुश पा रहे हैं और मुझे नहीं लगता है ज़्यक्मावद है वो भी ज़्यादा दूर नहीं कि आने वाला समय में हम इस परिस्तिती में भी उस 20% को 0% मिले जाने का हमका है आज ज़्यक्मावद है बहुत सारी बाते हैं देख्मावद है और नौ भी बज रहा है मैं समस्ताओं देख्मावद है जो सरकार के कारे हैं बहुत सारी चीज़े हैं जो मैं समस्ताओं की रखकुन्दे वाले होते तो बोलने में भी ज़्यादा अच्छा लगता है मैं समस्ताओं देख्मावद है मैक लुस्की गंज प्रकृती की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार आईए अपने यादकार लम्हों को बिताईए ड्रीम डेस्टिनेशन में राजधानी राची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन जब दूरती है आज जब धकती है सास जब रूरते हैं अपने मुमोरता है जबाना जब अंगलाई लेता है संकल्प फिर बनती है कहानी बनते हैं अनमिक निस्टा देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्ता